पूरे हफते शांत रहने के पाद विक्रम वेधा ने शनिवार को किया चौकाने वाला कलेक्शन दोस्तो रितिक रोशन और सहफ अली खान स्टारर विक्रम वेधा ने पूरे हफते निराश करने के पाद वीकेंड पर एक बार फिर से हैरान करने वाला कलेक्शन किया है फिल्म को रिलीज हुए दो हफतों से जादा का वक्त हो चुका है और बीते दिन विक्रम वेधा का बॉक्स ओफिस पर तीस राज शनिवार रहा अब तक की पफॉरमस देखते हुए लग रहा था कि फिल्म की बॉक्स ओफिस से जल चुटी होने वाली है लेकिन विक्रम वेधा ने एकदम से चलांग मार कर सभी को चौका दिया है दोस्तों 30 सितंबर को रिलीज हुए विक्रम वेधा के बॉक्स ओफिस आकड़े अब तक कई बार हैरान कर चुके है कभी फिल्म 10 करोड कमा लेती है तो कभी पूरे दिन में सिर्फ 50 से 55 लाग ही जुटा पाती है बॉक्स ओफिस पर ठीक टाक शुरुबात करने वाली विक्रम वेधा की कमाई तीसरे चौते दिन ही गिरने लगी हाला कि दोस्तों फिल्म ने दोनों वीकेंड का फाइदा उठाया और जादा से जादा कलेक्शन करने की कोशिश की बीच में विक्रम वेधा के मेकर्स ने फिल्म के टिकेट के दाम भी गिरा दिये और हफते के कुछ दिनों के लिए कीमत सिर्फ 100 रुपए कर दी थी लेकिन विक्रम वेधा फिर भी जादा भी इकटा कर पाने में असमर्द रही शुक्रवार को फिल्म ने 50-55 लाग के बीच का कलेक्शन किया था जबकि शनिवार को विक्रम वेधा के कलेक्शन में कुछ उच्छाल देखने को मिला दोस्तो मीडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार फिल्म ने घरेलो बॉक्स ऑफिस पर 15 अक्टोबर को लगभग 1 करोड का कलेक्शन किया है इसके साथ ही विक्रम वेधा की भारत में कुल कमाई लगभग 75 करोड पहुच गई है हाला कि दोस्तो ये फिल्म अभी भी अपनी लागत निकाल पाने से दूर है विक्रम वेधा का अप तक का कलेक्शन कुछ इस तरह का है पहले दिन 10.58 करोड दूसरे दिन 12.51 करोड तीसरे दिन 13.85 करोड चोथे दिन 5.39 करोड पांच्वे दिन 5.77 करोड चट्वे दिन 7.21 करोड साथ्वे दिन 3.26 करोड आट्वे दिन 2.54 करोड नवे दिन 3.94 करोड तस्वे दिन 3.96 करोड ग्यार्वे दिन 1.47 करोड बार्वे दिन 1.29 करोड, 13 दिन 1.03 करोड, 14 दिन 1.08 करोड, 15 दिन 0.50 करोड, 16 दिन 1 करोड, और ऐसे में विक्रम विथा की गुल कमाई 75.38 करोड पहुच गई है। जगा बना ली थी। और रितिक रोशन और सहफ अलिखान की इस फिल्म को भी पुशकर और गायतरी ने ही तिरेक्ट किया था। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा था कि विक्रम विथा अपने पहले हफ्ते में ही 100 करोड का आकड़ा पार कर लेगी। लेकिन दोस्तों बॉक् पर अब तक 75 करोड ही कमा पाई है। और अब ऐसे में देखना दिल्चस्प होगा कि क्या आने वाले दिनों में विक्रम विथा डोमेस्टिक बॉक्स पर 100 करोड का आकड़ा पार करने में कामियाब हो पाती है या नहीं। तो रितिक रोशन और सहफ अलिखान के तमाम फैंस आप बताईए कि आप विक्रम विधा के इन कलेक्शन को लेकर क्या कहना चाहेंगे जरूर शेर कीचे अपने राइ कमेंट सेक्शन में। साथ ही दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले और बॉलिवड के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीचिए इंडियन सड़े योटूब चैनल को चैनल को चैनल